हाँ जी, हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का ashish singh lectures के इस लेटेस्ट अनाउंसमेंट वीडियो में। तो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत ही बेहतरीन होंगे और एएसएल के साथ आपकी पढ़ाई शानदार चल रही होगी। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी हम लोगों ने हमारा चैप्टर नंबर कुछ बुक्स के हिसाब से, अगर अपन बिहार बोर्ड के हिसाब से बात करें तो चैप्टर नंबर थ्री, और अगर अपन यूपी बोर्ड या नई वाली एनसीईआरटी के हिसाब से बात करें तो चैप्टर नंबर टू जो है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, उसको फिनिश किया है। जो लास्ट वीक आपकी क्लासेस थी वो सारी ऐप के ऊपर अपलोड हुई हैं, है ना। काफ़ी बच्चों को शायद इस बात का आइडिया नहीं है, तो आप लोग ऐप में जाके चेक कर सकते हैं। अब आपका परसों से, है ना, परसों से आपका नया चैप्टर शुरू होने जा रहा है जो कि है रासायनिक बल गतिकी, और रासायनिक बल गतिकी में हम रेट ऑफ रिएक्शन पढ़ेंगे और इसका ये होने वाला है लेक्चर नंबर वन। देखो प्यारे बच्चों, आप सभी को एक चीज़ इन्फॉर्म कर दूं कि आज का जो वीडियो है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पहले तो मैं नए चैप्टर्स का अनाउंसमेंट करूंगा इस वीडियो में कि कौन-कौन से नए चैप्टर अपन परसों से स्टार्ट कर रहे हैं, है ना। और कल जैसा कि आप सभी को पता है स्वतंत्रता दिवस है, तो आप सभी को, सभी को, सभी को बहुत बहुत बधाई स्वतंत्रता दिवस की। Happy Independence Day to all of us, हम सभी को बहुत बहुत बधाई। प्यारे बच्चों, इस वीडियो में मैं आपको परसों से स्टार्ट होने वाले सभी नए चैप्टर्स के बारे में बताऊंगा। मैं आपको हमारे सिलेबस की एक नई अप्रोच जो हम फॉलो करने वाले हैं उसके बारे में बताऊंगा। तो ये पूरा वीडियो आपके लिए एक बहुत इन्फॉर्मेशन वीडियो होने वाला है, इसको कंप्लीट देखिएगा। ओके, तो पहली इन्फॉर्मेशन ये थी कि रेट ऑफ अ रिएक्शन हम लोग पढ़ेंगे। परसों से रासायनिक बल गति की स्टार्ट हो रहा है लेक्चर नंबर वन। तो इस क्लास में आप सभी को आना है। एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि हमारा, जैसा आपको पता है कि मेरे बीच में शोल्डर इंजरी हो गई थी, जिस रीज़न से आपका जो केमिस्ट्री का सिलेबस है, आप लोगों ने ऑब्जर्व भी किया होगा कि हमारा केमिस्ट्री का सिलेबस थोड़ा सा पीछे है, है ना। वो इसलिए पीछे है क्योंकि एक महीने मेरी क्लास हो ही नहीं पाई थी। तो पर उसकी चिंता आपको करने की ज़रूरत नहीं है। हम लोग केमिस्ट्री का सिलेबस इस तरह से प्लान कर रहे हैं कि आपका केमिस्ट्री का सिलेबस नवंबर एंड तक फिनिश हो जाएगा। आपको बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आपका सिलेबस ऑन टाइम होगा। और उसके बाद हम बहुत ही कमाल का रिवीजन जो है उसको भी लेकर के प्लानिंग कर रहे हैं। तो केमिस्ट्री का सिलेबस आपका आराम से नवंबर एंड तक हो जाएगा, आपको परेशान नहीं होना है। पिछले वीक मेरे थ्रॉट इन्फेक्शन भी हो गया था, क्योंकि <clears throat> एकदम से मैंने एक महीने क्लासेस नहीं ली थी और फिर बहुत ज़्यादा क्लासेस, दिन की चार चार क्लासेस हो गई थी, एक पूरा वीक वो शेड्यूल फॉलो हुआ था। तो यहाँ पर टॉन्सिल्स का इशू जो बच्चे मुझे पहले से जानते हैं उन्हें पता है कि मेरे को इशू रहता है, तो थोड़ा सा वो भी हो गया था। इस रीज़न से मुझे लास्ट चैप्टर के कुछ लास्ट के वीडियोज़ जो हैं उनको रिकॉर्डेड अपलोड करवाना पड़ा, बट अभी वापस से रिदम बन गया है, फ्लो बन गया है, तो अब दिक्कत नहीं आएगी। और ये चीज़ आप ध्यान रखें कि आपका सिलेबस इस तरह से कंप्लीट होगा। ये ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए हो गया। उसके बाद ट्वेल्थ फिजिक्स जो है उसको भी हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं मंडे से, सॉरी वेडनेसडे से, मतलब आपका जो परसों से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। कल स्वतंत्रता दिवस की आपकी छुट्टी है। हम लोग इसमें कूलम्स लॉ से रिवीजन करेंगे। कहाँ से रिवीजन करेंगे? कूलम्स लॉ से। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के कूलम्स लॉ से रिवीजन करेंगे। अब यहाँ एक सबसे बड़ा सवाल बच्चों का कि क्या सर आप पूरी फिजिक्स पढ़ाओगे?
क्या Ashish Sir पूरी फिजिक्स वापस पढ़ाएँगे? और सर हमारा तो काफ़ी टाइम से शेड्यूल में आ रहा था कि फिजिक्स है, फिजिक्स है, फिजिक्स है, बट फिजिक्स नहीं हो रही थी, ऐसा क्यों सर? तो ऐसा इसीलिए बेटा क्योंकि आपकी फिजिक्स की क्लासेस जो एप्लीकेशन पे चल रही थी सुभाष सर के द्वारा, उसमें रे ऑप्टिक्स चल रहा था और आपके इलेवेंथ क्लास में भी एक पुराना चैप्टर चल रहा था। तो सर ने मुझे कहा था कि जब तक ये चैप्टर कंप्लीट नहीं होती आप अपनी क्लासेस को होल्ड रखिए ताकि बच्चा परेशान ना हो। तो इसी रीज़न से आपकी फिजिक्स का जो क्लासेस है वो रुकी हुई थी, बट अब उनका वो चैप्टर कंप्लीट हो गया है, तो हम लोग परसों से जो आपकी फिजिक्स की क्लास है उसको फिर से शुरू करने जा रहे हैं। क्या Ashish Sir पूरी फिजिक्स वापस पढ़ाएँगे? तो इसका आंसर है यस। अगर ऐसा होगा तो इसका सिलेबस कब कंप्लीट होगा? तो इसका सिलेबस भी नवंबर एंड तक फिनिश होगा। अब वो कैसे होगा, उसकी क्लासेस को कैसे प्लान किया जाएगा, वो सब मेरे ऊपर छोड़ दो, बट जो बातें मैंने दोनों बोली हैं इनको आप अच्छे से नोट करके रख सकते हो, यहाँ आपको परेशान नहीं होना है। एक विशेष बात और बेटा, हम लोग जो तैयारी करेंगे ना वो हर लेवल पे करेंगे, हर तरीके से करेंगे। जो भी बोर्ड का बच्चा पढ़ रहा है, चाहे वो यूपी बोर्ड का हो, बिहार बोर्ड का हो, एमपी बोर्ड का हो, राजस्थान बोर्ड का हो, और जो जेई की तैयारी भी कर रहा है, सबके लिए प्लानिंग सेट है। बस थोड़ी सी गड़बड़ ये हो गई इस सेशन में कि मैं एक महीने आपकी क्लास नहीं ले पाया, तो मेरे एक महीने क्लास नहीं लेने से थोड़ा सा माहौल केमिस्ट्री वगैरह का बिगड़ा है, उसको बहुत जल्दी हम रिकवर कर लेंगे, आपको उसकी चिंता नहीं करनी है। ये चीज़ क्लियर हो गई। परसों हम लोग ये क्लास लेंगे, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स हम करने वाले हैं आपके कूलम्ब्स लॉ पे बेस, तो आपको इस क्लास को मिस नहीं करना है। परसों आपकी क्लास होगी, समय रहेगा इसका रात को नौ बजे। पहले मैं दिन में तीन बजे लेने की प्लान कर रहा था, बट फिर बाद में समझ में आया कि वहाँ पे तो आपका स्कूल वगैरह है, तो रात को नौ बजे जो है हम इस क्लास को रखेंगे, रात्रिकालीन नौ बजे, ठीक है, ओके। चलो उसके बाद इलेवेंथ वाले बच्चों के लिए भी आपका नया चैप्टर शुरू हो रहा है, तत्वों का वर्गीकरण, जिसका लेक्चर नंबर वन हम लोग परसों लेंगे। टाइमिंग भी बता दूंगा आपको पूरे पूरे। ये जो क्लास होने वाली है ये छः बजे होगी केमिस्ट्री की, ठीक है। फिजिक्स की क्लास नौ बजे है और जो आपकी इलेवेंथ केमिस्ट्री की क्लास है ये सात बजे होगी शाम को। तो छः से सात, सात से आठ और नौ आपका, उसके बाद नौ से दस, ये अपना प्लानिंग रहेगा। क्लियर सभी को? कोई दिक्कत परेशानी? इसमें तत्वों का वर्गीकरण शुरू कर रहे हैं इलेवेंथ क्लास के बच्चों के लिए वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर, क्योंकि यहीं से चीज़ें आगे बढ़ती है। हम लोगों ने परमाणु संरचना वाला चैप्टर कंप्लीट कर लिया है पूरी तरह से। अब हम लोग तत्वों के वर्गीकरण वाले चैप्टर को जो है परसों से स्टार्ट कर रहे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर जो है आपका ये है। क्लियर? चलो, तो अब आपके मोटे मोटे सवाल मैं आपको जवाब दे देता हूँ जितने भी हैं सिलेबस को लेकर के। बाकी सब्जेक्ट्स का सिलेबस तो ऑलमोस्ट होने वाला है और मैं वापस से रीलॉन्च भी हो रहे हैं सिलेबस, है ना। मेन सिलेबस मैं आपको केमिस्ट्री फिजिक्स का आंसर कर रहा हूँ। मेरा टारगेट नवंबर एंड है, आपका नवंबर एंड तक सिलेबस हो जाएगा, आपको उसको लेके बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है।
ठीक है? फिजिक्स केमिस्ट्री को लेकर के, फिजिक्स केमिस्ट्री दोनों जो है उसका एक बार सिलेबस मेरे द्वारा आपको कराया जाएगा, उस चीज़ को लेकर भी आपको परेशान नहीं होना है। अब आती बार आपके टेस्ट की। तो टेस्ट को लेकर के आपको एक चीज़ इन्फॉर्म कर दूं मैं कि टेस्ट में आप लोगों ने जो भी टेस्ट दिया है, बच्चों ने काफ़ी सब्जेक्टिव टेस्ट भी दिए हैं, ऑब्जेक्टिव टेस्ट भी दिए हैं, तो आपके सब्जेक्टिव टेस्ट के रिजल्ट्स जो हैं वो आपके एप्लीकेशन में अनाउंस हो चुके हैं, आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। और अगर किसी भी बच्चे को वहाँ अपना टेस्ट का रिजल्ट शो नहीं हो रहा है तो आप टीम को कॉल कर सकते हैं, टीम उसको चेक करेगी। थोड़ी सी टेक्निकल एरर जो है सब्जेक्टिव टेस्ट में आई थी, अब उसको रिजॉल्व किया जा चुका है, तो अगले टेस्ट में आपको इस प्रकार का कोई इशू देखने को नहीं मिलेगा। तो अभी मैं टेस्ट अनाउंस कर रहा हूँ इस संडे को, जो आपका अपकमिंग संडे है, उस संडे में आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का जितना मैं पढ़ा दूंगा उसका टेस्ट होगा सब्जेक्टिव, ठीक है। और एक आपका टेस्ट होगा इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का। तो ये दो टेस्ट सब्जेक्टिव आपके हैं क्लास ट्वेल्थ के। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स ये ट्वेल्थ फिजिक्स का टेस्ट हो गया आपका, और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री ये ट्वेल्थ केमिस्ट्री का टेस्ट हो गया, ठीक। इसमें कोई शक? क्लियर हो गया बेटा? हाँ, संडे को इलेवेंथ क्लास का ऑब्जेक्टिव टेस्ट होगा, सब्जेक्टिव हो गया अपने ट्वेल्थ के लिए, इलेवेंथ के लिए ऑब्जेक्टिव होगा। इसमें केमिस्ट्री में आएगा केमिकल एटॉमिक स्ट्रक्चर, एटॉमिक स्ट्रक्चर, और जो आपका इलेवेंथ का ये तो केमिस्ट्री का हो गया है ना ऑब्जेक्टिव टेस्ट, और फिजिक्स का आपका आएगा मोशन इन वन डी, ये फिजिक्स का रहेगा। तो ये मोटे मोटे तौर पे आपके संडे के जो मैं फिजिक्स केमिस्ट्री के टेस्ट हैं वो आपके सामने अनाउंस कर दिए हैं। इन सभी टेस्ट की प्रिपरेशन आपको अभी से तैयार कर लेनी है। अब सुनो मेरी बात ध्यान से, ये चीज़ थोड़ा सा कॉपरेट करना पड़ेगा आपको कि जिस एक महीने का डिले मेरी क्लासेस में आया है ड्यू टू मेडिकल रीज़न, उसको कवर करने के लिए हमें थोड़ा समय लगेगा। बट मैंने आपके सवालों का जवाब दे दिया है कि आपको अपने सिलेबस को लेकर परेशान नहीं होना है, आपको एएसएल पे हमेशा बेस्ट कंटेंट मिलेगा। थोड़ा सा मुझे समय दो क्योंकि चीज़ें बहुत ज़्यादा बिगड़ी हैं बीच में मेरी सेहत के कारण, तबीयत के कारण, तो उसको ठीक करने में थोड़ा समय लगेगा, वो समय मैं आपसे मांग रहा हूँ। तो प्लीज़ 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 कमेंट करना, है ना। डाउट ग्रुप आपका वापस से बनाए गए हैं और डाउट ग्रुप आप टेलीग्राम के थ्रू नए वाले डाउट ग्रुप जो उनको ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि डाउट ग्रुप में भी काफ़ी सारी टेक्निकल एरर्स देखने को मिली, उनको भी रिजॉल्व किया गया है। तो अब आपके नए डाउट ग्रुप जो हैं, न्यू डाउट ग्रुप, वो आपको अवेलेबल हो गए हैं। तो आप अपनी ऐप में जा कर के अपने जो नए डाउट ग्रुप हैं उनको अच्छे से ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है।
चलो तो अब आपको कमेंट करना है कि आर यू रेडी. अब हम ये आप कह सकते हो कि परसों से अब हम एक तगड़ी वाली नई शुरुआत कर रहे हैं। जिन बच्चों ने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप हमारे साथ अब शुरू करोगे तो भी आपके बहुत सारे चैप्टर्स जो है आप पढ़ सकते हो, आपको कहीं परेशान नहीं होना है, ठीक है। तो ये सारे अनाउंसमेंट मुझे करने थे। बाकी हम लोग जब क्लासेस में पढ़ेंगे तो बाकी चीज़ें वहाँ से तय होंगी। टेस्ट का मैंने आपको बता ही दिया है कि इस संडे को आपके दो इंपॉर्टेंट टेस्ट हैं और परसों के टाइमिंग्स मैंने क्लियर कर दी हैं कि कौन सी क्लास का टाइमिंग क्या क्या है। बाकी आपको फिर भी कुछ अगर ऐसा लगता है कि सर ये हमें प्रॉब्लमेटिक लग रहा है तो आप कमेंट कर सकते हो। एक और चीज़, जो जेई वाले बच्चे हैं मैं उनको क्लियर कर दूं, नवंबर एंड तक आपका एक बार बोर्ड का सिलेबस हो जाएगा। इसके बाद में हम लोग बोर्ड का रिवीजन करेंगे और फिर आपका जेई NEET का जो है प्रिपरेशन करेंगे, जो आपका फर्स्ट अटैम्प्ट होने वाला है उसकी, ठीक है। तो हम लोग स्टेप बाय स्टेप चल रहे हैं, पहले एक बार बोर्ड फिनिश करते हैं, फिर हम लोग जेई NEET फिनिश करेंगे। ये मोटा मोटा जवाब उन बच्चों के लिए जो ड्रॉपर हैं और जिन्होंने आशा बैच ले रखा है। क्लियर? चलो, बाकी कोई भी सवाल हो आप कमेंट जरूर करिएगा। और एक चीज़, इतना लंबे समय से गैप था क्लासेस के अंदर केमिस्ट्री की, मेरी क्लासेस में, मेरी हेल्थ के कारण अभी मैंने बहुत खुद को पुश किया है। आपको जैसा कि पता है कि दो वीक का रेस्ट नहीं लिया मैंने और एकदम से इतनी सारी क्लासेस ली, उसका इफेक्ट भी देखने को मिला बॉडी के ऊपर, क्योंकि हम कभी भी शरीर के साथ एक्स्ट्रा कुछ करते हैं तो उसका इफेक्ट आता है। तो वो आया, यहाँ भी पेन हुआ, यहाँ भी पेन हुआ, बट ठीक है, अभी मैंने काफ़ी हद तक कोप अप कर लिया है, अब आपको दिक्कत नहीं आएगी। परसों से हम शुरू कर रहे हैं, थोड़ा सपोर्ट तो आपका लगेगा, है ना, थोड़ा सपोर्ट आपका लगेगा। और डाउट ग्रुप को अच्छे से यूज़ करो। मैं यही कहूँगा कि जितना हो सकता है डाउट ग्रुप में काम के सवाल पूछो ताकि आपकी प्रिपरेशन अच्छे से हो सके, ठीक है। तो आपको कमेंट ज़रूर करना है कि आप नई शुरुआत के लिए तैयार हैं और परसों से हम शुरू करें। Bye bye.